हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। सो, बच्चों, जैसा कि हमारे स्टूडेंट्स के Counselling के सेशंस चल रहे हैं, तो आज का वीडियो आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, because आज के वीडियो के मीडियम से आपको पता चलेगा कि इस साल जो चेंजेस हुए हैं, तीन बहुत बड़े जो चेंजेस हुए हैं Counselling के लेवल पे, वो क्या चेंजेस हैं। ठीक है, सो वीडियो को स्टार्ट करने के पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है हमेशा की तरह कि प्लीज हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड Subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। साथ ही साथ bell icon को प्रेस कीजिए, जिसकी वजह से आपको लगातार नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे हर एक न्यू अपडेट्स के। ठीक है, सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट। सो बच्चों, NEET UG Counselling की अगर हम बात करते हैं तो हर साल देखिए कुछ ना कुछ चेंजेस होते हैं। अगर हम 2020 की बात करें तो ऑल इंडिया कोटे में पहले केवल दो राउंड्स होते थे, जैसा कि आपको पता है कि अब कितने होते हैं, चार राउंड्स होते हैं। ठीक है, सो ये एक चेंजेस आया ना, धीरे धीरे चेंजेस आया, तो सिमिलरली इस तरीके से चेंजेस कुछ ना कुछ आते रहते हैं। अगर हम बात करते हैं 2022 में कौन से बड़े चेंजेस आए हैं, तो ये देखिए आप तीन मेजर चेंजेस। पहला चेंजेस है कि 15% जे एंड के सीट्स, मतलब जम्मू कश्मीर की सीट, जम्मू कश्मीर के जो आपके सीट्स है स्टूडेंट, उसमें भी 15% सीट जो है अब उनकी सीट्स, जम्मू कश्मीर की जो सीट्स है उसमें भी 15% सीट अब कंट्रीब्यूट होती है कहाँ पे, ऑल इंडिया कोटे में। ठीक है, अब उससे क्या होता है, पहले क्या होता था, ये नहीं होता था। प्रीवियसली जम्मू कश्मीर के जो कॉलेजेस थे वो ऑल इंडिया कोटे में नहीं आते थे। ठीक है, लेकिन इस साल से वो भी पार्टिसिपेट करेंगे ऑल इंडिया कोटे के अंदर। क्लियर? जिससे क्या होगा बच्चों, जिससे ये होगा कि जो सीट्स हैं वो क्या हो जाएंगे, बढ़ जाएंगी, सीट्स क्या हो जाएंगी आपकी, इंक्रीज हो जाएगी, और जो कट ऑफ है बच्चों वो आपकी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। क्लियर हो रहा है बात? ठीक है, तो पहले क्या होता था, जम्मू कश्मीर के जो कॉलेजेस होते थे वो आपके ऑल इंडिया कोटे के अंदर नहीं आते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है। तो ये एक बड़ा चेंजेस है आपके लिए। हम्म, इसी तरीके से अगर हम बात करें तो जम्मू एंड कश्मीर में अगर आप बात करते हैं तो ऑलमोस्ट आठ से नौ कॉलेजेस हैं। ठीक है, जिसमें कि आप मान के चले कि डेढ़ सौ सीट्स जो होंगी वो अराउंड वहां पे होंगी, आएंगी। ठीक है, अब देखिए उससे फायदा क्या है कि student those who want to study in J and K now can also apply, वो भी ऑल इंडिया कोटे के जरिए अप्लाई कर सकते हैं, वो भी कहीं जाके पढ़ सकते हैं। ठीक है, लेकिन पहले ऐसा नहीं होता था। साथ ही साथ जो बाहर के हैं outside J and K now they can also apply, मतलब जम्मू कश्मीर के बाहर के वो भी अब अप्लाई कर सकते हैं, अगर वहां पढ़ना चाहें तो वो पढ़ सकते हैं। सो ये चेंजेस है जो आपके लिए फ्लेक्सिबल हो गया है। क्लियर? Now अगर हम बात करें कि पहले क्या होता था, पहले होता था जम्मू कश्मीर के जो होते थे स्टूडेंट वो केवल एलिजिबल होते थे फॉर एम्स के लिए। Now all India court के लिए, कोटे के लिए भी वो क्या हो चुके हैं, एलिजिबल हो चुके हैं। ठीक है, सो आप ये बोल सकते हो कि दोनों साइड से बेनिफिट हो गया है, जो जाके वहां पढ़ना चाहते हैं या वहां के बच्चे अगर कहीं और पढ़ना चाहते हैं तो उन सब के लिए क्या हो चुका है, बेनिफिशियल हो चुका है। है ना ये बड़ा चेंजेस एंड ये इंपॉर्टेंट भी है। क्लियर? सो बच्चों अगर हम दूसरी बात करते हैं, दूसरे बड़े चेंजेस की बात करते हैं, वो है common portal. I think ये आप सबके लिए बहुत बड़ा चेंजेस है। कैसे? तो देखिए, ये एक ऐसा common portal है स्टूडेंट्स जिसके वजह से क्या होगा, आपके MCC और जो आपका स्टेट काउंसलिंग जो अथॉरिटी है उनके बीच में एक प्रॉपर कोऑर्डिनेशन हो पाएगा, ठीक है। पहले क्या होता था, बच्चे ने कहीं और एडमिशन लिया, ठीक है, साथ ही साथ उसने किसी स्टेट में भी एडमिशन ले लिया, अब वो सीट बर्बाद हो जाती थी। लेकिन अब क्या है, ऐसा नहीं है। अगर आपने ऑल इंडिया कोटे के जरिए एडमिशन ले लिया तो आप एक ही जगह पे केवल कर सकते हैं, ये नहीं कि आप सब जगह पे, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। सो क्यों इंपॉर्टेंट है ये समझ लीजिए। तो student allot seat all India quota, अगर आपने सीट्स को अलॉट कर लिया अपनी ऑल इंडिया कोटे के लिए, तो ऑल्सो पार्टिसिपेट इन सीट, आपने साथ ही साथ स्टेट कोटे में भी आपने पार्टिसिपेट किया, ठीक है, और आपने MCC के कॉलेज को लेफ्ट कर दिया, तो now authority इन चीजों के लिए अवेयर हो चुकी है, स्टूडेंट एडमिशंस क्या हो जाएगा, नॉन एलिजिबल। तो जैसा कि अभी हमने पहले बताया कि अगर आपने ऑल इंडिया पे ले लिया, एडमिशन ले लिया, फिर आप स्टेट में भी जाके कर रहे हो, नहीं, आप एक जगह एडमिशन लो, इससे क्या होती है, सीट यूज नहीं हो पाती, सीट इन द सेंस कि बाकी बच्चे उससे अफेक्टेड होंगे, तो अब क्या है, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। आप उस चीज के लिए अगर दूसरी जगह जाओगे, स्टेट में भी दूसरी जगह एडमिशन लेने जा रहे हो, तो वो क्या हो जाएगा, नॉन एलिजिबल हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक अवेयरनेस हो गई है, मीन्स ये जो पोर्टल है वहां पे आ जाएगा कि बच्चे ने इस पर्टिकुलर जगह पे एडमिशन ले लिया है, अब आप दूसरी जगह पे एडमिशन नहीं ले सकते, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें कि ऑल इंडिया कोटे में जैसे कि राउंड टू में and there allot seat as well, आपने राउंड टू में अपनी सीट क्या कर दी, अलॉट कर दी, ठीक है, एडमिशन ले लिया। Now your name will be there in the portal, अब आपका नाम कहाँ पे आ गया, पोर्टल में आ गया, ठीक है। अब आप student can not take participated, participation in state quota, अब आप स्टेट कोटे में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते बिकॉज आपने एक जगह एडमिशन ले लिया ना, तो अब आप स्टेट कोटे में जाके फिर उसको छोड़ोगे तो नहीं, जहां ले लिया वहां पे आपको लेना पड़ेगा, ठीक है। So round two all India quota state counselling round two, मतलब उसके बाद आपने स्टेट काउंसलिंग राउंड टू में गए, दोनों जगह एडमिशन ले लिया, ऐसा नहीं होगा। बात क्लियर हो रही है? सो, ये एक ऐसा common portal है जहां पे आपके बता दिया जाता है कि बच्चे ने इस जगह पे एडमिशन ले लिया, तो अथॉरिटी से अपनी तरफ से क्या है, उनको पता चल गया कि हाँ स्टूडेंट का यहाँ पे एडमिशन हो चुका है। क्लियर हो रही है बात? The third which is very important changes, वो क्या हुआ है, overseas eligible only for the NRI seats. मतलब कि देखिए पहले क्या होता था कि जो ओवरसीज के लोग होते थे, लाइक एनआरआई होते थे, they fight for all the seat, वो सारी सीट के लिए फाइट करते थे। लेकिन इस साल से क्या हो गया, NRI will eligible for only the NRI seat, मतलब जो एनआरआई है वो किसके लिए एलिजिबल है, केवल एनआरआई सीट्स के लिए, ठीक है।
You don't need to go to AIQ, means all India quota seats में जाने की आपको जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। क्लियर? तो मतलब कि ओवरसीज जो स्टूडेंट्स हैं now can fight for the, आप केवल एनआरआई सीट्स के लिए ही फाइट करेंगे, ठीक है। आप ऑल इंडिया कोटे की सीट्स में आपको बिल्कुल भी नहीं जाना है। कहाँ पे करना है आपको? ओवरसीज स्टूडेंट कहाँ पे फाइट करेंगे? फॉर द एनआरआई सीट्स के लिए। क्लियर? फिर अगर हम बात करते हैं AIIMS for the foreign national seats, वो किसके लिए होता है? Only for the OCI and the PIO के लिए। लेकिन पहले क्या होता था, वहां पे फाइट कौन करता था? एनआरआई भी फाइट करते थे। लेकिन अब क्या है, अब आपके एनआरआई नहीं फाइट करेंगे, only OCI and PIO will get benefited, और जिसके वजह से जो कट ऑफ होगा वो क्या होगा, आपका कम जाएगा, ठीक है। तो बच्चों ये आपके कुछ थ्री इंपॉर्टेंट चेंजेस आए हैं इस बार, ठीक है। सो इन चीजों से आप अवेयर रहिए, जिससे हमारे स्टूडेंट्स को ये पता हो कि क्या-क्या चेंजेस आए हैं। जो चेंजेस आए वो आपको पता रहने चाहिए, चाहे वो हम common portal की बात करें, चाहे हम एनआरआई सीट्स की बात करें, एज आपकी क्वेरीज भी आती है एनआरआई के लिए, ठीक है। बहुत ढेर सारे चेंजेस के बारे में भी आप अवेयर होना चाहते हो, आपके बहुत ज़्यादा क्वेरीज आती हैं। सो, एक एक करके बच्चों आपको सारे वीडियोस मिलते चलेंगे। सो आई होप कि इस video के मीडियम से आपको जो चेंजेस हुए हैं उसके बारे में क्लियरली पता चल गया होगा, ठीक है। इसके अलावा अगर आपको कुछ और भी जानना है तो please do message on the comment section, हम आपके लिए उसकी वीडियो लाते चलेंगे। सो, मिलते हैं बच्चों अपने नेक्स्ट video में। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट video में नेक्स्ट अपडेट के साथ। Till then bye and take care of yourself.